नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी होस्ट और आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. कुंभ राशि 19, 20 और 21 मार्च। सबसे पहले तो होली की हार्दिक शुभकामनाएं हम Dharma Sanmarg परिवार की तरफ से आप सभी दर्शकों को। आपके जीवन में ये होली ढेर सारी खुशियां लेकर आए। हम बात कर रहे हैं राशिफल की। बाहर घूमना फिरना, पार्टी, मौज मस्ती, आप अच्छे मूड में रहेंगे। आपके मन में जल्दी पैसे कमाने की इच्छा होगी और आप बिना कुछ खास किए आसानी से लोगों को अपनी तरफ आकर्षित भी करने में कामयाब रहेंगे। किसी से आंखें चार होने की काफ़ी संभावना है। नए विचार फायदेमंद साबित हो रहेंगे और जीवन में जहां आपको लगेगा कि कुछ ज़्यादा परेशानियां हैं, वहां पर जीवन साथी आपके साथ होंगी हर कदम पर। सप्तम भाव का चंद्रमा प्रेम बढ़ाएगा, आपके बीच अच्छा सामंजस्य रहेगा। लेकिन होली के दिन अष्टम भाव का चंद्रमा थोड़ी सी मानसिक परेशानी दे रहा है, इससे आपको बचना होगा। थोड़े से खर्चों की अधिकता रहेगी, उसे आप कम करने की कोशिश करें और कार्य क्षेत्र में आपके प्रयासों की सराहना होगी। आपके मान सम्मान में वृद्धि होती दिख रही है, लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि अपने काम से बिल्कुल भी जी मत चुराइएगा, क्योंकि इस दौरान आपके जो उच्चाधिकारी हैं आपके काम पर गुपचुप तरीके से नज़र बनाए हुए हैं और यहाँ पर कोई गलती की गुंजाइश भी नहीं दिख रही। हो सकता है संतान की तरफ से थोड़ी सी आपको परेशानी महसूस हो और संतान थोड़ी जिद्दी कर जिद्दपन में आ जाए, इस वजह से आपका तनाव बढ़ेगा। और 22 मार्च के बाद से जब शुक्रदेव अपनी राशि बदलेंगे तब वहाँ से आपके जीवन में लग्न में शुक्रदेव के आने से काफ़ी बदलाव आएंगे और आपका मन भी काफ़ी प्रसन्न रहेगा। हर काम को मन लगाकर कीजिएगा, निर्णय लेने में आपको बहुत आसानी भी होगी। भाग्य की कृपा आप पर बरसेगी और आपके रुके हुए तमाम कार्य बनेंगे। धन लाभ का द्वार भी खुलेगा। इस होली ये अगर हम बात करें लव लाइफ की, तो गलतफहमी पैदा होने ना दें और राहु और शनि का मिश्रित प्रभाव है आपके रिश्ते पर, तो टकराव, हल्के फुल्के वाद विवाद हो सकते हैं। ऐसे में आप शांत रहें। अगर सामने वाला आपसे झगड़ा भी करता है तो उनकी बातों को समझने की समझाने की उनको कोशिश करें। व्यर्थ के बहस में ना पड़ें और ना ही छोटी बातों का इशू बनाएं। वैसे आपकी तरफ से ये चीज़ें नहीं होंगी, पर फिर भी आप इग्नोर कीजिएगा तो अच्छा रहेगा और व्यर्थ की बहस ना ही करें। सही समय देखने देखकर उनसे मिलें और अगर आप विवाहित हैं तो आपका जीवन साथी आपके परिवार के प्रति आपका दायित्व पूरा करेगा। उनकी तरफ से कहीं कोई परेशानी नहीं आएगी, आपके रिश्तों में मिठास आएगी और ये रिश्ता भी आपका सर ऊंचा करेगा। हाँ, लव लाइफ की जहाँ तक बात है, उनकी गलतफहमी दूर करने की कोशिश कीजिएगा। वैसे ये तीन दिन आपके लिए खास हैं।
प्रेम को लेकर थोड़े से दिक्कत है, लेकिन वैवाहिक जीवन में मधुरता है। धन आएगा पर थोड़ी सी मानसिक परेशानी है, क्योंकि अष्टम भाव का चंद्रमा थोड़ी सी परेशानियां देता है। इन सभी से बच, चीज़ों से बचने के लिए सिराहने पानी रखें और सुबह उठकर पौधों में डाल दें, इससे मन, मन आपका प्रसन्न रहेगा। और नहाने के बाद केसर या हल्दी का तिलक लगाइए, इससे भी आपका दिन शुभ बीतेगा। तो ये थी आपके लिए तीन दिनों का राशिफल। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट में हर हर महादेव लिखना ना भूलें। हम फिर मिलेंगे, धन्यवाद।